अस्सलाम वालेकुम जी, रिजवान राव। आज की वीडियो में स्पेसिफिकली बात करेंगे सेक्शन ऑफिसर प्रमोशनल एग्जाम्स की। हम थ्री पॉइंट्स पे बात करेंगे। पहला पॉइंट ये है कि सोप का 2024 का रिजल्ट कब तक आने वाला है। सेकंड बात ये कि जो नेक्स्ट सोप है वो कब तक एक्सपेक्टेड है। और तीसरा पॉइंट ये कि जो सोप के नए एस्पायरेंट्स हैं जो वो वो कैसे तैयारी करेंगे और उनको कौन सी स्ट्रेटजी और प्लान पे अमल करना पड़ेगा। सबसे पहला पॉइंट कि जी सोप का रिजल्ट कब तक कब तक आएगा, तो बड़े यकीन के साथ मैं ये बात कह सकता हूँ कि कम अज़ कम आपको दो महीने मज़ीद लगेंगे, दो महीने से ज़्यादा का भी वक्त दरकार हो सकता है। अभी जुलाई में आपके पेपर ख़त्म हुए हैं तो आपको दो से तीन महीने के अंदर इसका रिजल्ट आने में वक्त लग जाएगा। जो सोप के एग्जिस्टिंग लोग हैं जिन्होंने पेपर दिए हैं उनके लिए ये अर्ज़ है कि आप अपने वक्त को ज़ाया मत कीजिएगा, इस वक्त को इस्तेमाल करें, न्यूज़पेपर रीडिंग करें, एक आध किताब अगर आप ऐड कर सकते हैं वो पढ़ते जाए, करंट अफेयर से आप इन टच रहें, क्योंकि अगर आपका रिटन पार्ट क्लियर होता है तो आपको जंगी बुनियादों पर तैयारी करनी पड़ेगी इंटरव्यू की। अब हम नेक्स्ट सोप की बात करते हैं कि नेक्स्ट नेक्स्ट सोप कब तक एक्सपेक्टेड है। जो सोप का अभी तक इंटरवल है वो दो से तीन साल है। ये रेगुलरली एनुअली बेसिस पे नहीं होता, ये इसमें गैप आ जाता है और वो गैप बाज़ दफ़ा काफ़ी लंबा हो जाता है। अब कुछ लोग इस हवाले से परेशान थे कि जी फेडरल गवर्नमेंट है जो सिक्सटी परसेंट जो वेकेंट पोस्ट है उन्हें अबॉलिश कर रही है, डाउन साइजिंग की तरफ जा रही है, राइट साइजिंग कर रही है, तो उसका इफेक्ट ओएमजी ग्रुप पे कितना होगा। देखिए सीएसएस में जितने भी ग्रुप हैं उसमें से ओएमजी एक अहम ग्रुप है। अगर गवर्नमेंट किसी किस्म की राइट साइजिंग करने जाती है तो वो राइट साइजिंग अभी तक तो नॉन गेस्टेड और एक्स कैडर तक महदूद है, लेकिन अल्टीमेटली जो आ, मैं ये समझता हूँ, मेरा एक क्यास है, अंदाज़ा है कि उसका असर बाकी किसी ग्रुप जैसे पुलिस ग्रुप है या फॉरेन सर्विस ग्रुप है या एफ बी आर वाले लोग हैं, कस्टम वाले लोग हैं, उन पे नहीं होगा, लेकिन ओ एम जी पे होगा। ओ एम जी पे भी वो कोई बहुत बड़ा असर नहीं होगा कि ऐसा नहीं हो सकता कि फिफ्टी फिफ्टी परसेंट जो सीट्स हैं वो स्लैश हो जाए, तो ऐसा नहीं है, इसकी सीट्स रहेंगी सही, लेकिन ये मुमकिन ज़रूर है कि वो सीट कम हो सकती हैं आने वाले सालों में। लेकिन वो अभी दिल्ली दूर अस्त की तरह अभी ये बात बहुत दूर की है, इस बात को आप बुनियाद बना के अपनी तैयारी को नहीं छोड़ सकते, अपने मकसद को नहीं भूल सकते। तो ये जो अभी जो कैंडिडेट हैं और वो नेक्स्ट सोप की का इंतज़ार कर रहे हैं, तो मैं मेरी एक टीचर की हैसियत से ये एडवाइस होगी कि आप उसकी तैयारी अभी से शुरू कर दें और वो तैयारी का तरीका मैं मुख्तलिफ वीडियो के अंदर आपको एक्सक्लूसिवली बताता रहा हूँ, मज़ीद भी मैं आपके साथ इन टच रहूँगा। अगर आप मेरे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो मैं बड़े क्लियर कट और बड़े साफ अंदाज में आपको बता दूं, यार इसीलिए मैंने इंस्टीट्यूशंस और अकेडमी में पढ़ाना छोड़ दिया था कि मैं।
ऐसे नहीं पढ़ा सकता आपको कि आपकी बेसिस ना हो या आपको बेसिक लेवल की जो स्किल आपके पास मौजूद ना हो और मैं आपसे पैसे भी ले लूँ और आपको कुछ सिखा भी ना पाऊँ। अगर आप मेरे साथ तैयारी करना चाहते हैं तो मैं ऐसे राइटिंग और प्रेसी पढ़ाता हूँ और ऐसे राइटिंग और प्रेसी पढ़ाने के लिए पहले आपको बुनियादी किस्म की अंग्रेज़ी लिखना आना चाहिए। वो अगर आपको नहीं आती तो आप मेरी एलिमेंट्री इंग्लिश वाली वीडियो देख लें, उसमें आपको फ्री रिसोर्स मिलेगा। जब आपको जुमला लिखना आ जाएगा तो आप अंग्रेज़ी लिखने की तरफ जा सकते हैं। तो आप अगर मुझसे पढ़ना चाहते हैं तो आप मुझसे राब्ता कर सकते हैं। एक आपको छोटा सा टेस्ट देना पड़ेगा, अगर उस टेस्ट को आप पास करते हो तो मैं आप, क्योंकि आजकल मेरे पास स्लॉट्स भी खाली हैं, टाइम भी है, तो मैं आपके साथ तैयारी कर सकता हूँ। लेकिन फिर मैं दोबारा इस बात को रिपीट करूंगा, वो मैं उस सूरत में करा सकता हूं जिस सूरत के अंदर आपकी बुनियादी बेसिक इंग्लिश राइटिंग स्किल्स होंगी। आप मुझसे पढ़ें या किसी से भी पढ़ें, अपने जहन में ये बात रखें कि किसी के पास भी मेडिसिन नहीं होती कि वो आपको टेबलेट दे दे और आपको लिखना आ जाए या आपकी तैयारी मुकम्मल हो जाए। आपको इसके लिए प्रैक्टिस करनी पड़ती है और स्टूडेंट को खुद से प्रैक्टिस करनी पड़ती है और उस प्रैक्टिस के लिए आपको अपना वक्त देना पड़ता है। लेकिन उस प्रैक्टिस के लिए आपको पहले बुनियादी तौर पे अंग्रेज़ी लिखना आना चाहिए। अदरवाइज़ आप अपना वक्त भी ज़ाया करेंगे, पैसे भी ज़ाया करेंगे और ट्रूली स्पीकिंग मैं ऐसी किसी भी इनकम का अपने आप को हकदार समझता नहीं जिसमें मैं किसी स्टूडेंट को कुछ दे ना सकूँ। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। कोई भी क्यूरी हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। तीन पॉइंट्स हमने डिस्कस किए। पहला पॉइंट ये है कि रिज़ल्ट आने में दो से तीन माह लगेंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि आपने पढ़ाई नहीं छोड़नी, आपने उस जो है अपनी किताबों से इन टच रहना है, न्यूज़पेपर से, आर्टिकल से, करंट अफेयर्स से आपने अपना राब्ता नहीं तोड़ना। तीसरा पॉइंट ये, जो लोग नेक्स्ट SOPE की तैयारी करना चाहते हैं उन्हें अभी से तैयारी करनी शुरू करनी चाहिए। और सबसे बड़ा जो पॉइंट है वो है कि आप अपनी अंग्रेज़ी दुरुस्त करें, क्योंकि पूरे का पूरा एग्ज़ाम इंग्लिश राइटिंग स्किल्स के इर्द गिर्द घूमता है। अल्लाह हाफिज़।